Adani group पे लगे हिंडनबर्ग के रिपोर्ट के बाद supreme court से लेके वेरियस फोरम पे कंप्लेन और शिकायत का दौर शुरू हो गया था। इसी मैटर्स को देखते हुए एक नया प्रकरण उभर करके तब आया जब अडानी ग्रुप की तरफ से पैरवी कर रहे एडवोकेट को ऑनरेबल supreme court की कोलेजियम और बॉम्बे हाई कोर्ट की कोलेजियम के रिकमेंडेशंस के बिहाफ पे सेंट्रल गवर्नमेंट और प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के जरिए से उनको बॉम्बे हाई कोर्ट के जज के रूप में नोटिफाई किया गया। तो ऑनरेबल बॉम्बे हाई कोर्ट के कोलेजियम और supreme court ऑफ इंडिया के कोलेजियम पे कई सीनियर एडवोकेट और एडवोकेट्स के जरिए बायस होने की खबर की गई और कई एक खबरें प्रकाशित की गई जिसमें ये कहा कि बायसनेस कोलेजियम में मौजूद है। हालांकि कॉन्स्टिट्यूशनल डे पे president of India Draupadi Murmu ji के जरिए से ये कहा गया कि कहा गया कि जजेस अपॉइंटमेंट के लिए नेशनल जुडिशियल सर्विस होना इम्पोर्टेंट है और उन्होंने कहा कि ताकि टैलेंटेड लोगों की नियुक्ति जुडिशरी में हो सके। एक हिसाब से अगर इस बयान को इस स्तर पर देखा जाए तो सेंट्रल गवर्नमेंट के जरिए से नेशनल जजेस अपॉइंटमेंट कमीशन यानी एन जे ए सी एक्ट लाया गया था, जो हाई कोर्ट और supreme court के जजेस के अपॉइंटमेंट का प्रक्रिया उसमें डिफाइन किया गया था, जिस पे एवार supreme court Ewar association versus union of India की रिट पिटीशन supreme court में फाइल हुई थी और एन जे ए सी के एक्ट को यानी नेशनल जजेस अपॉइंटमेंट कमीशन को ऑनरेबल supreme court की लार्जर बेंच के जरिए से क्वैश कर दिया था और कोलेजियम प्रणाली के अपॉइंटमेंट को बहाल कर दिया गया था। इस पे भी अगर देखा जाए तो एक हिसाब से ऑनरेबल प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के जरिए से जुडिशियल कमीशन बनाने की वकालत उनके जरिए से भी की गई है और समय समय पर लगातार कोलेजियम के ऊपर आरोप और प्रत्यारोप लगता रहा है। अभी ऑनरेबल चीफ जस्टिस प्रतिंकर दिवाकर जी, जो रिसेंटली इलाहाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस के पद से फेयरवेल के प्रोग्राम में रिटायर होते समय supreme court ऑफ इंडिया की कोलेजियम को क्रिटिसाइज कर रहे थे और उनका ऑलरेडी वीडियो यूट्यूब वगैरह पे मौजूद है और उन्होंने जस्टिस दीपक मिश्रा जी के जरिए से जो कोलेजियम लीड की जा रही थी उनके ऊपर सीरियस चार्ज और एलिगेशन लगाया है। हालांकि अडानी ग्रुप के मामले में पैरवी कर रहे एडवोकेट जिनको बॉम्बे हाई कोर्ट का जज रिकमेंड किया गया है, उनके बचाव में और बायसनेस को क्लियर करने के लिए honourable Supreme Court of India के चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया ने बायसनेस को क्लियर किया है और मीडिया के सामने आकर के अपनी रिपोर्टिंग की है कि ऐसा नहीं है जिस तरह से लोग सोच रहे हैं और जिस तरह से कमेंट कर रहे हैं। और ये कहा है कि अडानी ग्रुप के पैरवी करने वाले एडवोकेट का अपॉइंटमेंट बॉम्बे कोलेजियम के जरिए से as well as Supreme Court के कोलेजियम और सरकार के नोटिफिकेशंस सही है। एक हिसाब से Honourable Chief Justice of India ने अडानी ग्रुप के वकील की पूरी तरह से हिमायत की है और उनके जज बनाए जाने की बायसनेस को क्लियर किया है और Honourable Chief Justice of India के बायसनेस को क्लियर करने के बाद हो सकता है कि लोगों के बीच में जो ये अफवाह फैल रही थी उसमें कमी आए और कोलेजियम के रिस्पेक्ट को माना जाने लगे।